और अब बात उत्तरप्रदेश उप्चुनाफ की, यूपी में नौ सीटों पर उप्चुनाफ जीतने के लिए बीजेपी ने पूरा जोर लगा दिया है योगी का टागेट सभी नौ सीटे जीतने का है, जिसके लिए वो संग के साथ मिलकर प्लान बना चुके हैं कि एक-एक बूथ पर बीजेपी प्रत्याशियों के पक्ष में माहौल बनाना है, सिर्फ इतना ही नहीं, हर बूथ पर जाती गणित को भी साधने का फॉर्मिला तयार किया है नौ सीटों पर जीत के लिए संग और बीजेपी ने कौन सा प्लान तयार किया है, जो अखिलेश का पीडिये फॉर्मूला फेल कर देगा, दीवाली के बाद संग कैसे इस प्लान को एग्जेक्यूट करेगा, देखिए इस रिपोर्ट में यूपी में नौ सीटों पर उप्चुनाओ बीजेपी और अखिलेश दोनों के लिए एक बड़ा दंगल है, सीम योगी हर सीट पर खुद मोर्चा तो संभालेंगे, साथ ही कोई कसर न रह जाए, उसके लिए बीजेपी और संग ने स्पेशल प्लान बनाया है बीजेपी नौ सीटें जीतकर विधान सभा में वापसी का दावा ठोकना चाहती है, तो अखिलेश ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतकर 27 में सप्ता के लिए माहौल बनाना चाहते है लेकिन बीजेपी लोग सभा चुनाव से सबक लेकर उपचुनाव में कसर पूरा करना चाहती है इसके लिए बीजेपी को संग का खुल कर साथ मिल रहा है सूत्रों की माने तो, संग ने बड़े पैमाने पर संपर्क कार्यकरम शुरू किया है संग ने उपचुनाव वाली विधान सभा सीटों के लिए टोलियां तयार की है नौ सीटों पर संग की टोलियां पाँच से दस लोगों के साथ बैठके कर रही है जो लोगों से स्थानिय मुद्दों पर चर्चा कर रही है साथ ही हिंदुत्म सुशासन, विकास और लोग कल्यान के बारे में बैठक कर रहे हैं बताया जा रहा है कि दिवाली के बाद बीजेपी और संग के योधा इस प्लान को नई धार देंगे उत्रमदेश में होने वाले उप्चुनाओ को लेकर संग भी अब बीजेपी के लिए जमीन तयार करने में जुड़ गया है बीजेपी और संग ने मिलकर जो खास फॉर्मूला तयार किया है वो यूपी उप्चुनाओ में नौ सीटों पर बीजेपी को बड़ी जीत दिला सकता है वहीं यूपी उप्चुनाओ के लिए बीजेपी खेमे में नौ कलस्टर के हिसाब से रणनीती बनाई गई है हर कलस्टर में दो से तीन मंत्रियों के साथ ही बीजेपी पदाधिकारियों की टीम लगाई गई है इसके साथ ही हर विधान सभा सीट के प्रभारी मंत्री को भी अलग-अलग जिम्मेदारी दी गई है बीजेपी और संग ने पूरे प्लान को पदाधिकारियों और कार्यकरताओं में बांट दिया है च्छोटे ग्रुप्स में बूत पर लोगों से संपर्क अभियान का भी प्लान तयार किया गया है जिसमें जाती गणित का भी ध्यान रखा गया है क्योंकि लोगसभा चुनाओ में समाजवादी पार्टी के जाती कार्ड ने बीजेपी का बड़ा नुकसान किया था इसलिए इस पार बीजेपी ने हर बूत पर जाती गणित की जिम्मेदारी मंदल अध्यक्ष और जिलाध्यक्ष को दी है बीजेपी ने अलग-अलग मोर्चे को जातीय समीकरण ध्यान में रखकर तेनाद किया है जातीयों के नेताओं को वोटिंग के लिए लोगों को प्रेरित करने की भी जिम्मेदारी दी गई है साथ ही संगठन के क्षेत्रिय अध्यक्ष को भी लगाया गया है मंत्री परिशत के सदसिगण भी विधान सबास लगातार दौरे कर रहे हैं मंत्रियों के दम पर सरकार चुनाव जीतना चाहती है एक डर का माहूल बनाकर प्रशाशनिक मशेन्री का दुरूपयों कैसे जादा से जादा हो इसके लिए तीन-तीन मंत्री लगाए गए है जाहिर है यूपी का उप्चुनाव बीजेपी के लिए नाक और साख का सवाल बन चुका है जिसे बचाने के लिए बीजेपी और संग की डबल टीम एक जुट हो गई है अब इस तमाम रणनीती का फाइदा क्या होगा